नमस्कार दोस्तों वेस्ट्रक्टर्ट के यूट्यूब चनल में आपका स्वागत है एयरपोर्ट ऑथरिटी आफ इंडिया के तरफ से रिक्विट्मेंट जारी हुई है आए जाने लेते हैं इसके इसलिबिलिटी क्रेक्टरिया क्या है कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं एयरपोर्ट ऑथरिटी आफ इंडिया के तरफ से जुनियर एक्स्क्यूटिप्स और एसिस्टेंट के लिए रिक्विट्मेंट जारी हुई है इंपोर्टेंट डेट्स की बात करें तो फॉर्म भरने की जो पांच और वैसे फॉर्म भरी जा रही है जो कि सप्टेमबर तक चलेगी चार सप्टेमबर तक आफ फॉर्म भरतकते हैं और जो फी पेमेंट करने का जो लास्ट डेट है वो चार सप्टेमबर तक आजए सेम है और एक्जाम जो डेट है वो एजपर सुडिविट के हिसाब से ही होगा अब इसका कोई डेट फिक्स नहीं है आई जान लेता ओड़िट काड़ और निटर बेंकिंग का यूज़ करते हैं अगे बढ़ते हैं एज लिमिट के तरफ तो मैकसिमम एज है 30 साल जुनियर और सिनियर एसिस्टेंट बोस्ट के लिए और मैकसिमम एज है 27 साल जुनियर एक्सक्यूटिप के लिए इसमें आप कन्फ्यूजब हो minimum age जो है वो इसमें कोई निर्धारित नहीं किया गया है क्योंकि eligibility में आपको बता दियागी कि जो bachelor degree वाले हैं वह apply करते हैं तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं जो age relaxation है वो आपको OBC और SCST वालों को मिलेगा तो आए वेकेंसी के बात करें तो ική 322 इस вот के लिए वेकेंसी जारे हुए है अलग-अलग ोश्ट के लिए जूनियर एक्सिकूर्टिब कमन čाड Linux के लिए 277 पोस्ट है जूनियर एकसिकूर्टिव फाइनिंस के लिए 66 पोस्ट है। जूनियर एक्स경ा चयूर्टिद junior executive की बात करें तो इसमें bachelor degree किसी भी स्ट्रीम से आपने पास किया है किसी भी रेकॉगनाइज उनिवर्सेटी से तो आप अप्लाई कर सकते हैं junior executive fire service की बात करें तो बीटिक डिगरी और फायर इंजिनियरी, mechanical इंजिनियरी, automobile अगर आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं junior executive law की बात करें तो bachelor degree आपका तीन साल का या पास साल का हो और साथ में आपके पास दो साल के experience होना चाहिए आगे बढ़ते हैं अब जानते हैं फॉर्म कैसे भर सकते हैं तो फॉर्म बढ़ने का आपका easy step है official website पर विजिट करें वहां से फॉर्म बढ़ सकते हैं हाला कि आप देख लेकि 5 अगर्स से फॉर्म का जो link है वो available होगा यानि कि जो value होगा आगे बढ़ लेते हैं फॉर्म बढ़ने के लिए आपकी जो recruitment के जो retail है वह आपको notification में दिखने को लिए अभी notification आपको दिखाने वाले इसमें ID proof, address, details जो है वह आप ध्यान से भड़े साथ में आपका personal email ID होना चाहिए और mobile नंबर होना चाहिए और साथ में photo signature ID proof जो है वो सब scan को भी लगेंगे परफॉर्म बढ़ने से पहरे आप इंची जोग अपने पास रख ले फिर फॉर्म बढ़ने के बाद आप ध्यान से जब भी आप payment करते हैं उसे पहले एक पर चेक कर ले उसके बाद आप payment जो होता है नौन refundable होता है उसके बाद आप टिक प्रिंट आउट निकालके रख ल अब बात कर लेता है इसके salary की तो आपको पेस्केल देखने को मिलती है वह आप यहां से देख सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता है आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्कास भी सेयर करें और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आपने चैनल क को सब्सक्राइब के लिए ताकि आसे ही वीडियो आपके लिए लाते रहे इंटे दिखने के लिए जन्नेवाद